फिफ्थ सितंबर है एक बहुत ही खास दिन और उस दिन आ रहा है और एक नया ipo. इस ipo की नाम है Tamilnad Mercantile Bank लिमिटेड की। इस कंपनी के बारे में इस ipo को हम डिटेल में एनालिसिस तो करेंगे ही, लेकिन उससे पहले देखिए हम आपसे बहुत कुछ सीखा है। आपकी कमेंट रिकमेंडेशन की वजह से इस चैनल की वीडियो क्वालिटी इतना ज़्यादा इंप्रूव हुआ है, इसलिए मैं आपको दिल से शुक्रिया कहना चाहता हूँ, thank you कहना चाहता हूँ। साथ ही साथ आपको कहना चाहता हूँ हैप्पी टीचर्स डे एडवांस में। हमने आपसे बहुत कुछ सीखा है। जो भी है, मैं हूं गौरव नंदी। आइए आज की ipo एनालिसिस में आगे बढ़ते हैं।
<clears throat> जो भी है, इसी तरह से क्वालिटी इन्वेस्टमेंट कंटेंट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटा या फिर घंटी जो भी मिलेगा उसे बजाना जोर से।
हाल ही में जब तमिलनाडु बैंक नया ब्रांच ओपन करने की कोशिश किया तब उन्हें आरबीआई से परमिशन नहीं मिला। आरबीआई उन्हें कहा पहले जाके खुद को स्टॉक मार्केट पे लिस्ट करो, उसके बाद नया ब्रांच ओपन करने की परमिशन मिलेगा। शायद इसी वजह से तमिलनाडु बैंक खुद की ipo लेकर हाजिर हो चुका है। आइए वीडियो के अंदर सबसे पहले हम technical analysis करेंगे। किसकी मदद से technical analysis करेंगे? ipo के डिटेल्स और ग्रे मार्केट प्रीमियम GMP की मदद से डिटेल technical analysis करके समझने की कोशिश करेंगे। ट्रेडर इन्वेस्टर इस ipo को लेकर कितना ज्यादा एक्साइटेड है, क्या हमें इस ipo के अंदर अप्लाई करना चाहिए Listing gain के लिए, और इस ipo से कितना Listing gain मिल सकता है।
Tamilnad bank ipo 5 सितंबर से शुरू होने वाला है और इसे आप 7 सितंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। इस ipo में एक शेयर की प्राइस रखा गया है पाँच सौ रुपया से लेकर 525 रुपीस के बीच में और इस ipo की लॉट साइज है 28 शेयर की। इस ipo की मदद से कंपनी टोटल 831 करोड़ 60 लाख रुपया मार्केट से उठाने वाला है, जो कि कॉम्प्लीटली है फ्रेश इशू, यानी कि ipo की पैसा कंपनी की बिजनेस डेवलपमेंट के अंदर यूज किया जाएगा। और इस ipo की एक लॉट अप्लाई करने के लिए आपके पास मिनिमम 14,700 रुपीस रहना चाहिए। इसके अलावा ipo की face value, allotment date, refund date, listing date है आपकी स्क्रीन पे।
जैसे कि हमने डिस्कस किया, एक फ्रेश इशू ipo है, यानी कि ipo से टोटल जितना भी पैसा मिलेगा वो कंपनी की ग्रोथ में, डेवलपमेंट के लिए यूज किया जाएगा। आ, जैसे कि पैसा कंपनी की ग्रोथ डेवलपमेंट पे यूज हो रहा है, इसलिए इस टाइप की ipo को काफी अच्छा माना जाता है। अब आइए ipo की GMP Data की मदद से समझने की कोशिश करते हैं इस ipo से कितना Listing gain मिल सकता है।
आज की लेटेस्ट डेटा के हिसाब से Tamilnad bank ipo की GMP चल रहा है थर्टी फोर रुपीज और इस GMP डेटा की मदद से कैलकुलेशन करने के बाद हमें मिलता है इस ipo से हमें अप्रॉक्स 6.48% Listing gain मिल सकता है। देखिए, ग्रे मार्केट डिमांड के ऊपर निर्भर करके ipo की GMP चेंज होते रहता है। इसके अलावा कितने लोग ipo अप्लाई किया है या फिर सब्सक्रिप्शन स्टेटस के ऊपर भी Listing gain निर्भर करता है। तो अगर आप बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है इस ipo को लेकर तो हमें लगता है लास्ट डे तक आपको वेट करना चाहिए और लास्ट डे की GMP और सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखने के बाद ही आपको डिसाइड करना चाहिए कि ipo अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं। लेकिन फिलहाल की डेटा देखते हुए पर्सनली हमें नहीं लगता है इस ipo से हमें ज़्यादा Listing gain की उम्मीद रखना चाहिए, इसलिए मैं पर्सनली Listing gain के लिए इस ipo को इग्नोर करना चाहता हूँ। अभी आपका क्या राय है जरूर से आप कमेंट पे बताइए।
जो भी है, किसी भी ipo की सब्सक्रिप्शन स्टेटस और GMP अपडेट सबसे पहले पाने के लिए Qdigita टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़े रहिए। लिंक हमने शेयर किया है नीचे डिस्क्रिप्शन पे। तो अब तक हमने Listing gain के हिसाब से डिस्कस किया और समझा ipo उतना भी दमदार नहीं है Listing gain के हिसाब से। अभी आइए डिटेल Fundamental analysis करके समझने की कोशिश करते लॉन्ग टर्म के हिसाब से, long term investment के हिसाब से ipo कैसा है, लॉन्ग टाइम पे इस ipo से कितना रिटर्न बन सकता है, एक एक करके हम सब कुछ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कंपनी की बिजनेस मॉडल कैसा है। देखिए, किसी भी मर्केंटाइल बैंक या फिर बिजनेस बैंक के अंदर ज्यादातर करंट अकाउंट या फिर बिजनेस अकाउंट रहता है और बैंक की ज्यादातर रेवेन्यू आता है लोन, स्पेसिफिकली बिजनेस लोन से और करंट अकाउंट डिपॉजिट से। Tamilnad Mercantile Bank है भारत की वन ऑफ द ओल्डेस्ट गिने चुने बैंक में से एक। 100 साल से भी ज्यादा टाइम से Tamil Nadu के साथ साथ और भी 15 स्टेट और 4 यूनियन टेरिटरी के अंदर बिजनेस कर रहा है।
फिलहाल इस बैंक के पास 509 branches और 50 लाख से भी ज्यादा कस्टमर बेस है, जिनमें रिटेल, MSME और एग्रीकल्चर सेक्टर की कस्टमर सबसे ज्यादा है। फिलहाल आपकी स्क्रीन पे है इस बैंक की branches, एटीएम, सीआरएम डेटा की चार्ट। अगर हम थोड़ा और अंदर जाते हैं देन हमें मिलेगा इस बैंक की सबसे ज्यादा branches Tamil Nadu पे ही है। अब यहाँ पे हम स्टेट वाइज इस बैंक की रेवेन्यू कंपेयर किया है, यहाँ से भी हमें मिलता है Tamil Nadu से ही बैंक सबसे ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करता है। यानी कि अगर हम रेवेन्यू वाइज देखें तो इस बैंक की रेवेन्यू बहुत ज्यादा सिंगल स्टेट, एक ही स्टेट Tamil Nadu के ऊपर डिपेंडेंट है।
जिस वजह से कहीं ना कहीं लो डाइवर्सिफिकेशन रिस्क क्रिएट होता है। अगर Tamil Nadu स्टेट के अंदर कोई बिग हलचल होता है देन इस बैंक को फेस करना होगा काफी ज्यादा डिफिकल्टीज। अभी सेगमेंट वाइज देखें तो बैंक की ज्यादा रेवेन्यू आता है लोन से। ओवरऑल लोन अमाउंट काफी अच्छे से इंक्रीज हुआ है, लेकिन 1 लाख से ज्यादा अमाउंट की लोन इस साल डिक्रीज हुआ है, यानी कि बैंक की फिलहाल ज्यादा फोकस है small लोन के ऊपर और small लोन डिफॉल्ट होने की चांस बहुत ही कम रहता है। इसके अलावा इस बैंक से होम लोन, व्हीकल्स लोन जैसे कि commercial vehicles loan, tractor loan, car loan, two wheeler loan के साथ ही साथ सेकेंड हैंड व्हीकल्स के ऊपर भी लोन मिलता है इस बैंक से।
देखिए, बैंक के लिए कहा जाता है जितना ज्यादा अच्छा लोन उतना ही ज्यादा प्रॉफिट। तो आइए देखते हैं बैंक पैसा कितना कमाता है, कंपनी की financial कैसा है।
स्क्रीन पे आप देख सकते हैं financial ईयर 2020, 2021 और 2022 के दौरान बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छे से खुद की एसेट, रेवेन्यू और प्रॉफिट को इंक्रीज किया है। कॉन्टिन्यूअस एसेट, रेवेन्यू और प्रॉफिट इंक्रीज होना किसी भी कंपनी के लिए, किसी भी बैंक के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। इसके अलावा बैंक की नेटवर्थ और रिजर्व भी ईयर ऑन ईयर इंक्रीज हुआ है। तो कंपनी की financial रिपोर्ट से ये तो बिल्कुल क्लियर है, कंपनी प्रॉफिट बनाने के मामलों में कॉम्प्रोमाइज नहीं करता है। फिलहाल कंपनी की ईपीएस है पर शेयर 57.67 रुपीस, जो कि काफी अच्छा नंबर है। कंपनी हर साल पर शेयर 57.67 रुपीस इनकम कर रहा है। अभी किसी भी बैंक के अंदर निवेश करने से पहले बहुत ही इंपॉर्टेंट एक पैरामीटर आपको हमेशा चेक करना चाहिए, जो कि है एनपीए या फिर नॉन परफॉर्मिंग एसेट। अभी एनपीए जितना कम होता है उतना ही अच्छा होता है। तमिलनाडु बैंक की एनपीए है 0.95%, जो कि इसकी कॉम्पिटिटर बैंक की तुलना में काफी कम है। कम है यानी कि अच्छा है।
तो ओवरऑल देखा जाए तो बैंक काफी ज्यादा प्रॉफिटेबल भी है और ग्रोइंग भी है, लेकिन इसके साथ केवल एक ही प्रॉब्लम है, इसकी ज्यादा रेवेन्यू आता है केवल एक ही स्टेट, सिंगल स्टेट Tamil Nadu से। तो बैंक काफी ज्यादा डिपेंडेंट है Tamil Nadu के ऊपर। इसलिए फ्यूचर में जब बैंक या फिर कंपनी एक्सपेंड करने की कोशिश करेगा, अलग-अलग स्टेट के अंदर ब्रांचेस ओपन करने की कोशिश करेगा, तब उन्हें काफी ज्यादा डिफिकल्टी फेस करना पड़ सकता है। देखिए फिलहाल इनके जो एम्प्लॉय बेस है या फिर जो मैनेजमेंट है, हायर मैनेजमेंट है, वो है Tamil Nadu बेस, और Tamil Nadu की कल्चर थोड़ा सा अलग है। इसलिए जब फ्यूचर में अलग-अलग स्टेट के अंदर ब्रांचेस ओपन करने की कोशिश करेगा कंपनी, या फिर जब बैंक अलग-अलग स्टेट के अंदर ब्रांचेस ओपन करने की कोशिश करेगा, तब उन्हें काफी ज्यादा डिफिकल्टी फेस करना पड़ सकता है, लैंग्वेज बैरियर जैसी प्रॉब्लम भी आ सकता है। एग्जाम्पल के लिए ऐसा ही सेम टाइप की एक बैंक कुछ साल पहले लिस्ट हुआ था, बैंक के नाम है बंधन बैंक लिमिटेड, जो कि वेस्ट बंगाल के अंदर काफी ज्यादा पॉपुलर है और बैंक की ज्यादातर रेवेन्यू आता है सिंगल स्टेट वेस्ट बंगाल से ही, यानी कि बंधन बैंक भी वेस्ट बंगाल के ऊपर काफी ज्यादा डिपेंडेंट है। तो तमिलनाडु बैंक और बंधन बैंक के अंदर काफी सिमिलरिटी है, वो डिपेंडेंट है किसी एक पार्टिकुलर सिंगल स्टेट के ऊपर। तो अभी अगर आप तमिलनाडु बैंक से लॉन्ग टाइम पे कैसा परफॉर्मेंस मिलेगा, कैसा रिटर्न मिलेगा, वो अगर आप समझना चाहते हैं देन बंधन बैंक की ट्रैक रिकॉर्ड आप देख सकते हैं। ipo की बात से बंधन बैंक कैसा परफॉर्मेंस दिया है उसे आप ट्रैक करके थोड़ा सा आइडिया ले सकते हैं। और इस काम को मैं आपके ऊपर ही छोड़ देता हूं, आप चेक कीजिए, उसके बाद कमेंट पे हमें बताइए तमिलनाडु बैंक से कैसा परफॉर्मेंस हमें मिल सकता है। पर्सनली हमें लगता है फिलहाल इस बैंक में हमें long term investment नहीं करना चाहिए। देखिए, जैसे कि हमने पहले ही डिस्कस किया, नया ब्रांच ओपन करने के लिए इन्हें आरबीआई से परमिशन नहीं मिला। आरबीआई ने इन्हें कहा है पहले जाकर खुद को स्टॉक मार्केट पे लिस्ट करो, उसके बाद नया ब्रांच ओपन करने की परमिशन मिलेगा। इसीलिए कंपनी ipo लेकर आया है, ipo लेकर हाजिर हुआ है। तो ipo के बाद जब कंपनी, जब बैंक नया नया ब्रांच ओपन करेगा अलग-अलग स्टेट के अंदर, तब हम देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे अलग-अलग स्टेट के अंदर जो नया ब्रांच ओपन हुआ है उधर परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है, बिजनेस सेम स्पीड से ग्रो हो रहा है या फिर नहीं। अगर उस टाइम पे सब कुछ अच्छा जाता है, अच्छा चलता है, देन हम इन्वेस्टमेंट करने की बात सोचेंगे। लेकिन फिलहाल के लिए चाहे Listing gain के लिए हो या फिर long term investment के हिसाब से, फिलहाल के लिए हम पर्सनली इस ipo को इग्नोर ही करेंगे। आपको क्या लगता है, आपका क्या राय है इस ipo के बारे में? इस ipo को अप्लाई करना चाहिए या फिर इग्नोर? जरूर से आपकी राय नीचे कमेंट पे बताइए। आज की वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, वीडियो पसंद आने पे डिसलाइक। साथ ही साथ याद रखना, आज हमने जो कुछ भी डिस्कस किया है सब कुछ है बिल्कुल स्टडी पर्पस के लिए। किसी भी जगह पे निवेश करने से पहले खुद से स्टडी कीजिए। अगर आपकी कोई भी financial एडवाइजर है उनसे भी आप सलाह ले सकते हैं। आज की ipo एनालिसिस की जैसे ही नेक्स्ट ipo एनालिसिस पाने के लिए, क्वालिटी एनालिसिस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑन करना ना भूले। जो भी है थैंक यू दिल से, हम मिलेंगे फिर से। कीप गोइंग, कीप ग्रोइंग।